Hello friend, welcome back our YouTube channel Ganesh agency. दोस्तों आज का वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा खुशी का है क्योंकि बिहार लोकेशन में हमारा ganesh agency फिर से रीओपनिंग हो चुका है, ठीक है। और अभी जो इनका लोकेशन रहेगा बिहार में रातोश करके कुछ है, ठीक है, मैं स्क्रीन में लगा दूंगा, ठीक है, ये Address रहेगा। अभी मोबाइल नंबर पब्लिक इसलिए नहीं कर रहा हूँ क्योंकि अभी थोड़ा सा और काम बाकी है ऑफिस में। ऑफिस का फोटोज़ भी मैं आपको दिखा देता हूँ, साथ में ये रोड साइड में सामने ही है, पहले जैसा नहीं कि एकदम जंगल के अंदर में है, ओके, बहुत ही अच्छा है, ठीक है। ये यूनिट टू के नाम से स्टार्ट होगा अभी, क्योंकि अभी फिर से स्टार्ट हो रहा है वन टू थ्री फोर ऐसे करके, ठीक है। तो जो लोग भी मेरे भाई लोग हैं बिहार के, ठीक है, या झारखंड के, एमपी के, यूपी के, आपको लोकेशन भी फ्यूचर में आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लोकेशन मिल जाएगा, फ़ोन नंबर मिल जाएगा, आप उनसे कांटेक्ट करोगे और आपको डिटेल्स मिल जाएगा, ठीक है। लेकिन पहला जैसा गलती अभी और नहीं करना है, इसीलिए ये वीडियो आप लोगों को जस्ट फॉर एक इन्फॉर्मेशन के लिए मैं बना रहा हूँ, ठीक है। आप लोग jobs के लिए जाते हो, कोई भी अमाउंट का ये नहीं है, डिस्काउंट नहीं चल रहा है, कुछ नहीं चल रहा है, ठीक है। क्यों है, पहले एक बिहार के ऑफिस वाले वो लोग क्या कर रहे थे, डिस्काउंट दे रहे थे। किस लिए डिस्काउंट दे रहे हैं तो कुछ भी हमको पता नहीं, बस वो बोल रहा था उधर रेंट ज़्यादा ये है, ऐसा कुछ भी नहीं रहता है, ठीक है। सभी जगह सेम चार्जेस रहता है क्योंकि हम लोग बिल के लिए काम करते हैं, बिल से काम करते हैं और उसके बाद सभी का एक रिकॉर्ड होता है। तो इसीलिए आप लोग भी, जो लोग भी जा रहे हैं, एक ही बायोडाटा फॉर्म होता है जिसकी कीमत होती है थ्री हंड्रेड रुपीज़, वो जस्ट फॉर इंटरव्यू पर्पज़ के लिए होती है। और उसके बाद एक होता है जीएसटी बिल, जो कि पक्का बिल कहते हैं, ठीक है, उसका दाम है तीन हज़ार रुपया और पाँच सौ चालीस रुपया अगर आपको जीएसटी बिल चाहिए होगा तो आपको लगेगा। विदाउट बिल का आप लोग कहीं भी दूसरे स्टेट से आ रहे हैं तो आप लोग ना आओ तो अच्छा रहेगा, क्योंकि उसमें आपको रिस्क ज़्यादा है, ठीक है। साथ ही साथ आपको रिस्पॉन्सिबिलिटी वो उतना नहीं मिल पाएगा जितना एक बिल के साथ रहेगा। अभी हमारे भी हेड ब्रांच में या जो भी यूनिट वन में या जो लोग भी कहीं भी जा रहे हैं ganesh agency, compulsory GST bill है, क्योंकि उसमें आपकी सेफ्टी है। साथ ही साथ ganesh agency तरफ से आप लोगों को jobs तो मिल ही रही है, ऐसा नहीं कि नहीं मिल रहा है, ठीक है। वन टू jobs हम लोग की तरफ से आपको सपोर्ट दिया जा रहा है। साथ ही साथ आपको कैसा फैसिलिटी चाहिए वो आप बोलो, उसी हिसाब से हम लोग jobs प्रोवाइड करेंगे। हम लोग कभी भी कंपनी के लिए काम नहीं करते हैं, हम लोग जस्ट फॉर एम्प्लॉय, यानी कि आप सबके लिए काम करते हैं। Ganesh Agency ऑलवेज सपोर्ट आप लोगों को करता है, ना कि कोई कंपनी को। कंपनी कुछ भी बोले हम लोगों को कुछ भी हम लोग सुनते नहीं है और देखते नहीं है, ठीक है। तो अभी देख लो ये ऑफिस का फोटोज हो गया, ठीक है। ganesh agency का भी फोटो ऑलरेडी बोर्ड है, लोगों ने टेम्पोररी जैसा बना के रखा हुआ है, कोई नहीं, नया बोर्ड बन जाएगा तो वो भी आपको मिल जाएगा। जैसे ही पब्लिक होगा उसके बाद से जैसे रेगुलर बेस पे हमारी वीडियो आ रही है, morning eight thirty, twelve o'clock, three o'clock, six o'clock और रात दस बजे, ठीक है। पांच वीडियो डालने के लिए रोज मैं ट्राई कर रहा हूँ, ठीक है।
फिर भी नहीं हो पाएगा तो कभी-कभी साढ़े आठ बजे तो वीडियो आनी ही आनी है, उतना तो गारंटी है। और एक शाम को आएगी छः बजे, ठीक है। ये दो टाइम में गारंटी है हमारे चैनल पे वीडियो आएगी। इसको छोड़ के अगर ज़्यादा जॉब्स की वीडियो रहेगी तो साढ़े आठ बजे, बारह बजे, तीन बजे, छः बजे और दस बजे, ठीक है। ये पांच टाइम में हमारे चैनल पे आपको रेगुलर बेस पे वीडियो मिलेगी। और जितने भी वीडियो आएगी सभी के वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको कॉन्टैक्ट नंबर, एड्रेस और डिटेल्स जॉब्स के रिलेटिव, ठीक है, ये सब आपको मिलेगा। आप लोग कहीं से भी है, कोई भी जॉब्स आप लोग सर्च कर रहे हैं, देखो ये सब मैंने एक बोर्ड डाल दिया है, यही सब जॉब्स हमारे पास रहती है। और ganesh agency एक्चुअली है क्या, देखो कोई कॉन्ट्रैक्टर नहीं है, हम लोगों का खुद का एक प्लेसमेंट कंपनी है, ठीक है। हम लोग एक ही कंपनी के लिए हायर नहीं करते हैं। बहुत सारे लोग बोलेंगे कौन सा काम है बता दो, तो बताने के लिए हमारे पास ऑप्शन नहीं है, क्योंकि जब आप लोग फ़ोन करते हैं ना तो रियल बताऊं, एक कॉल रिसीव करते करते, बात करते करते छः सात मिस कॉल चला जाता है, ठीक है। तो इसीलिए आप लोगों से रिक्वेस्ट है, चैनल पे देखते हो वीडियो जाओ, डेली बेसिस का वीडियो एक बार देख लो कि हाँ ये ये जॉब्स है, इसमें से मेरे को ये जॉब्स अच्छा है, बस आप फ़ोन करो, बोलो कि सर मेरे को ये जॉब्स देखा मैंने, ये जॉब्स वैकेंसी है या नहीं है, हम बता देंगे कि हाँ वो वैकेंसी चल रही है या नहीं चल रही है। उसके बाद आप लोग कब आते हो वो एक डेट बता दो, क्यों वन डे में फिफ्टी आदमी को ही प्लेसमेंट होता है, इसीलिए जो लोग भी फिफ्टी से अबव आ जाते हैं तब क्या होता है दिक्कत थोड़ा सा, और फिफ्टी कैंडिडेट को भी हैंडल करना वन डे में आप लोग खुद कैलकुलेशन करो कितना है, ठीक है। वो लोग आया, रूम दिलाना, खाना दिलाना, ये करना वो करना, तो ये सब होता है, ठीक है। तो इसीलिए जब भी आप लोग टिकट कंफर्म हो गया फ़ोन कर दो, सर मेरे को बारह तारीख को टिकट कंफर्म हो गया, मैं चौदह तारीख को आ जाऊंगा, या मैं कल आऊँगा, मैं बेंगलोर में हूँ, मैं परसों आऊँगा, मैं सोमवार को आऊँगा, ठीक है। तो ऐसे कर दोगे ना तो क्या होता है, हमारे पास भी एक डाटा आ जाता है। हम मॉर्निंग नाइन ओ क्लॉक या नाइन थर्टी जब ऑफिस जाते हैं तब फटाक से पहले वो लोग को ही फ़ोन करते हैं जो लोग अपकमिंग वाले रहते हैं, आने वाले रहते हैं, उनको रिमाइंडर कर देते हैं कि सर आज आपका आने वाला है, ठीक है सर आ जाओ। तो क्या है, वो लोग अगर मिस कॉल भी करते हैं या कॉल आ जाता है या इनकेस हमने मिस कॉल नहीं भी देखा तो डायरी में लिखा रहता है आज का डेट का अपॉइंटमेंट, ठीक है। तो हम लोग उसको देख के फ़ोन कर देते हैं कि हाँ भाई तुम आज आने वाला है, ठीक है आ जाओ, ठीक है, कहाँ तक पहुँचा, ये सब हम लोग मार्क करके रखते हैं। तो आप लोगों के लिए भी थोड़ा अच्छा होता है, हम लोगों को भी थोड़ा टेंशन कम हो जाता है। आने वाले जो रियल होते हैं वो लोगों को सही जानकारी मिल जाता है, सही से उनको फॉलोअप हो जाता है। तो बाई चांस आप लोग आ, आ गए एम बी कॉलेज में ही आके रुक के हैं, फ़ोन कर रहे हैं, कर रहे हैं, कर रहे हैं, ठीक है, ऐसा हो जाता है क्योंकि एक आदमी तो फ़ोन नहीं कर रहा है ना, और हम लोगों का ऐसा नहीं कि कभी भी फ़ोन हम लोग रिंग हो रहा है रिसीव नहीं कर रहा है, ऐसा कभी नहीं होता है।
कॉल आ रहा है बिजी बताएगा, बस इतना ही आप लोग सोचो, ठीक है। अगर खाली रिंग जा रहा है तो चलो ganesh agency लोग फ़ोन नहीं उठा रहे हैं, ये नहीं कर रहा है, लेकिन कंटिन्यूस फ़ोन आ रहा है, एक आ रहा है दूसरा रिसीव किया, दूसरा आ रहा है तीसरा रिसीव किया, और पीछे कितना मिस कॉल जा रहा है वो तो देखने के लिए अभी ये है ही नहीं। दूसरा नंबर अभी आईवीआर लग गया ऑलरेडी, लास्ट वीडियो में आप लोग अगर नहीं देखे हैं तो पता चल गया होगा, ठीक है।
हमारी कंपनी ganesh agency की सभी कॉल सेवाएं सुबह 10 बजे से शाम 4 बजे तक ही रहती है।
जो लोग भी ऑफिस टाइम के बाद फ़ोन करते हैं वो लोगों को रियल बता दिया जाता है कि ganesh agency में सोमवार से शनिवार 10 से लेके 4 बजे तक फ़ोन करो।
अगर आपको नौकरी चाहिए तो आप डायरेक्ट ऑफिस आ सकते हो।
फिर भी मैंने डाटा चेक किया, बहुत सारे ऐसे लोग हैं कंटिन्यूस फ़ोन कर रहे हैं।
एड्रेस के लिए व्हाट्सएप पर आधार कार्ड भेजें।
तो आप लोग कितना बार भी फ़ोन करो कॉल रिसीव नहीं होगा, मशीन जो है जो आवाज़ डाल दिया वो आवाज़ बोलते रहेगा। आप लोग 100 बार भी फ़ोन करोगे वही चीज़ बोलेगा और ऑटोमेटिक कॉल डिस्कनेक्ट हो जाएगा। तो इसीलिए जब आपको पता चल गया कि 10 से 4 बजे तक ही फ़ोन करना है तो अगला दिन 10 से 4 बजे के बीच में फ़ोन करो। ऐसा हमने क्यों किया? बहुत सारे लोग नाइट में वीडियो देखते हैं, शाम को वीडियो देखते हैं, देखते हैं फटाक से फ़ोन कर देते हैं, ठीक है। और उनके बाद कॉल नहीं लगता है तो वो लोग बोलते हैं कि नहीं ये कंपनी नहीं है, ये नहीं है, वो नहीं है। तो भाई सभी लोग आदमी हैं, कोई इधर रोबोट नहीं बैठा हुआ है कि आप लोग रात दिन फ़ोन करते रहेंगे, एक जैसा सर्विस देते रहेंगे। हम लोग भी इंसान हैं, ठीक है। तो इसीलिए आईवीआर मशीन लगा दिया ताकि आप लोगों को जानकारी मिल सके कि हाँ भाई इतना बजे से इतना बजे फ़ोन करना है। हमने क्यों किया इतना एक्स्ट्रा खर्चा, क्या ज़रूरत है, ताकि आप लोगों को सही जानकारी मिल सके, ठीक है। अभी जो लोग भी बिहार या दूसरे स्टेट से है, अगर आपको लगता है कि वो स्टेट मेरा सामने है, मैं जा सकता हूँ, तो आप लोग वहाँ विजिट कर सकते हैं। ganesh agency कभी भी अगर मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया नंबर तो डाल दिया, ठीक है। अभी दो ही यूनिट चल रहा है, एक होसकोटे में एक बिहार में, ठीक है। तो आप लोग कंफ्यूज मत करना, पुराने वीडियो में कुछ कुछ नंबर पहले वाले फ्रेंचाइजी का है वो सब रिमूव करने का हमारे टीम को बोल दिए हैं, ठीक है। ऑलरेडी आपको भी पता है हमारे चैनल पे राउंड फिगर 700 प्लस वीडियो है, तो सभी वीडियो को चेक करना थोड़ा ज़्यादा हो जाता है। साथ ही साथ डेली का 5 वीडियो आप लोगों के लिए डालना, अपलोड करना और उसको editing department, marketing department, tag और फिर ग्राफिक डिज़ाइनर, सभी लोग इतना बिजी हो जाते हैं। अपकमिंग वीडियो जो आ गया और जो आ गया उसको फिर कमेंट का रिप्लाई देना, ये सभी आप लोगों का सभी कमेंट का रिप्लाई 24 आवर के अंदर में सब जा रहा है, ठीक है। ये चीज़ आप लोग थिंक मत करो कि आपने कमेंट किया है तो उसका रिप्लाई नहीं किया, 100% किया है, लेकिन क्या है कंडीशन है कि 24 घंटा होना चाहिए। अगर संडे है तो फिर डिले होगा, मंडे को रिप्लाई जाएगा, लेकिन 100% रिप्लाई मिलेगा। जो लोग भी डेली बेसिस का व्हाट्सअप मैसेज कर रहे हैं उन लोग को भी रिप्लाई जा रहा है। अनऑथराइज जैसा मैसेज, जैसे कि क्या है, एक ही मैसेज अगर एड्रेस का दिया है तो हमने भेज दिया तो उनको हम बार बार रिप्लाई नहीं करते हैं, ठीक है।
कॉल करते हो, मिस कॉल करते हो, नॉर्मल मैसेज करते हो। देखो पेन पैकिंग पेन पैकिंग करके बहुत सारे लोग मेरे को दिमाग खा रहा है। ऑलरेडी 200 प्लस आदमी सेलेक्ट हो चुका है, ठीक है। अभी और कंपनी को ज़रूरत नहीं है। जो लोग भी देखो टाइम पास करता है, ये वीडियो सब बहुत लोग डाला हुआ है चैनल पे, यूट्यूब पे, आप लोग जाके देखो। वो लोग क्या है, जस्ट फॉर व्यू के लिए करता है। हम लोग व्यू के लिए नहीं काम करते हैं। हम लोग काम है तो ही डाले हुए थे, अभी काम हो गया तो और क्यों डालेंगे, क्यों बार बार वही वीडियो को प्रमोट करते रहेंगे। हम लोग इधर टाइम पास करने के लिए नहीं बैठे हैं, ठीक है, और ना ही कोई यूट्यूब से कमाने के लिए। हमारे ज़्यादातर वीडियो में एड्स एंड बंद करके रखा हुआ रहता है, क्यों? ताकि अनऑथराइज ऐड आप लोगों को दिखाई ना दे। बहुत सारे वीडियो, ऑलमोस्ट हमारे 75% ऐसे वीडियो हैं जिसमें ऐड आती ही नहीं है, ठीक है। क्यों? क्योंकि मैं आपको जो जानकारी देना चाहता हूँ वो जानकारी आपको सीधा मिले। ऐड आ गया बीच में कुछ दो क्वालिटी का, तीन क्वालिटी जैसा, ठीक है, थर्ड क्लास जैसा, तो फिर उसमें अच्छा नहीं लगता है, ठीक है। आप लोग भी, जो लोग भी देखो खुद का बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हो, ganesh agency फ्रेंचाइजी ले सकते हो, UMMS फ्रेंचाइजी ले सकते हो, दोनों ही फ्रेंचाइजी बहुत अच्छी है, ठीक है। अगर आप लोग एक लेबर कॉन्ट्रैक्टर बनना चाहते हैं तो UMMS company is the better for you, और अगर आप एक बेस्ट कंसल्टेंसी बनना चाहते हैं तो Ganesh agency just for you, ठीक है। दोनों ही बहुत अच्छा मॉडल है, दोनों ही एकदम वर्किंग है, प्लस हंड्रेड परसेंट रिजल्ट आपको देगा, ये चीज़ आप लोग जान लो, ठीक है। ganesh agency फ्रेंचाइजी यानी UMMS कंपनी का फ्रेंचाइजी का चार्जेस दोनों सेम कर दिया है, ऐसा नहीं कि इसके लिए ज़्यादा उसके लिए कम, ऐसा नहीं है। तीन कैटेगरी में आप फ्रेंचाइजी ले सकते हो। जो लोग भी स्टार्टअप है या फाइनेंशियल प्रॉब्लम है, उन लोगों के पास अमाउंट नहीं है, तो वो लोग क्या कर सकते हैं, अगर आपका पास क्रेडिट कार्ड है या आपके फ्रेंड या फैमिली में किसी के पास भी क्रेडिट कार्ड है तो क्रेडिट कार्ड में ले लो, फ़ोन पे में जाओ या गूगल पे या पेटीएम, उसमें रहता है क्रेडिट कार्ड बिल पे, ठीक है, या रेंट पे, ठीक है, तो उसमें जाओ, उसमें हमारा ganesh agency का नंबर जो है eight seven four seven zero two three four one two, इसको डालो और पे नाउ करो। पे नाउ जाने के बाद उस आपको पता रहना चाहिए कि उस कार्ड में लिमिट कितना है। एग्जाम्पल के लिए मिनिमम कार्ड का फिफ्टी थाउजेंड तक रहता है, नहीं रहता है तो थर्टी थाउजेंड तक रहता है, ठीक है। अभी वो थर्टी थाउजेंड आपने डाला और क्यों पे कर रहे हो, रेंट के लिए, ऐसा डालो या कुछ भी आप डाल सकते हो, ऐसा कुछ नहीं कि जो बोले हो वही डालना है, ऐसा नहीं है, ठीक है। आप पेमेंट कर दिए, उधर से आपको थर्टी या फिफ्टी थाउजेंड हो गया तो क्लियर, ठीक है। एग्जाम्पल फिफ्टी हो गया तो क्लियर हो गया, थर्टी हो गया तो और ट्वेंटी थाउजेंड आपको अपनी तरफ से कैश पेमेंट करना पड़ेगा। कैश भी क्या ऑनलाइन ही कर सकते हो। क्रेडिट कार्ड में पेमेंट करने से बेनिफिट क्या होता है बता दूं आपको, जो ये ईएमआई है ये आपको फोर्टी फाइव डेज के बाद आपको पे करना है।
तो 45 डेज तक अगर आपने ये ऑफिस को चला लिया, फ्रेंचाइजी को, तो आपने तो लगभग पचास हज़ार से एक लाख रुपया तक कमा लिया। तो आपने वही अमाउंट पे कर दिया, एक रुपया भी आपको इंटरेस्ट नहीं लगा और फ्री में आपका काम हो गया। इनकेस अगर आपने वन टू मंथ में अच्छा से प्रोग्रेस नहीं किया तो आपको मामूली दो इंस्टॉलमेंट, तीन इंस्टॉलमेंट या एक मिनिमम अमाउंट पे करने का रहता है। एग्जाम्पल, अगर मैंने तीस हज़ार रुपये विड्रॉल किया है तो उसमें से तीन हज़ार से लेके पाँच हज़ार तक ही आता है मिनिमम डाउन पेमेंट करने का, तो वो तो आप लोग कर ही सकते हो, ठीक है। तो देखो लाइफ में आगे बढ़ना है तो थोड़ा बहुत तो सोचना ही पड़ेगा, फोकस रखना पड़ेगा। ऐसा नहीं कि हाँ करेंगे करेंगे, ठीक है, ऐसा नहीं होता है। आपको एक फोकस लेना पड़ेगा और डिसीजन लेना पड़ेगा। बस सोचने से ही कुछ नहीं होता है। मैं खाना रख लूँगा आगे में और सोचूंगा कि मेरा पेट भर जाएगा तो नहीं भरेगा। मुझे हाथ उठाना पड़ेगा, खाना को पकड़ना पड़ेगा और उसके बाद मुंह में घुसाना पड़ेगा और मुंह से चबा के फिर अंदर भी गिलना पड़ेगा। मुंह में रख देने से ही खाना अंदर नहीं जाता है। उसी तरह से आप लोग अगर काम स्टार्ट कर रहे हैं तो काम को करना भी पड़ेगा, डिसीजन लेना पड़ेगा। बिना इन्वेस्टमेंट का तो देखो आजकल कुछ भी नहीं है। अभी का टाइम है तो पानी तक अभी पेड हो गया, तो सोच लो थोड़ा दिन बाद अभी जो रिसेंटली कोरोना ये सब पार हुआ उसमें तो ऑक्सीजन तक खरीदना पड़ रहा था। कोई सोचा था इस दुनिया में कि हमको ऑक्सीजन तक लेना पड़ेगा खरीद के, ठीक है। तो ऐसा टाइम आ जाता है। तो इसीलिए आप लोग भी अगर फ्रेंचाइजी एक स्टार्ट करना चाहते हैं, अपना खुद का बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं, तो आप लोग बेस्ट अपॉर्चुनिटी है। आप लोग अभी ये फ्रेंचाइजी ले सकते हैं, क्योंकि आने वाला मार्केट में सबसे ज़्यादा डिमांड रहता है एक एम्प्लॉयमेंट का, ठीक है, जो लोग मैन पावर प्रोवाइड कराते हैं। अभी आप लोगों के पास बेस्ट अपॉर्चुनिटी है, बहुत ही कम टाइम में और बहुत ही कम अमाउंट में आप लोगों को फ्रेंचाइजी मिल रहा है। बाद में फिर थोड़ा बहुत ज़्यादा फ्रेंचाइजी बनने के बाद फिर ये चार्जेस ज़्यादा हो जाएगा। अभी तो आपको फिफ्टी थाउजेंड में दे दे रहा हूँ मैं, बाद में क्या पता यही फ्रेंचाइजी लेने के लिए आप लोग सोचो लेकिन आपको ना मिल पाए, क्योंकि हम लोग एवरी सिंगल पिन कोड में फ्रेंचाइजी प्रोवाइड करा रहे हैं। ऐसा नहीं कि ये बिहार में दे दिए हैं, बेंगलोर में दे दिए हैं तो और दूसरा किसी को देंगे नहीं, ऐसा नहीं है। हम लोग भी चाहते हैं सब लोग कमाओ, सब लोग बढ़ो, सबको जॉब्स मिले, ठीक है। तो इसीलिए एवरी सिंगल पिन कोड में अवेलेबल है। ईमेल आईडी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है। आप उसमें जाओ और मेल करो कि हाँ सर मुझे फ्रेंचाइजी चाहिए ये लोकेशन के लिए। आप अपना ऑफिस रहेगा एक सिंगल ऑफिस, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि आपको एक बड़ा सा ऑफिस ही लेना पड़ेगा, सिंगल ऑफिस, लेकिन ट्रांसपोर्ट का फैसिलिटी होना चाहिए, क्योंकि जो लड़के लोग आएंगे वो लोग पर्सनल गाड़ी में नहीं आ सकते हैं, ना ही अपना कुछ बुक करके आ सकते हैं। तो इसीलिए पब्लिक ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी रहना चाहिए। आपके स्टेट में बहुत सारे लोग हैं जो लोग को जॉब की सर्च है, ठीक है, तो वो लोग आएंगे हंड्रेड परसेंट। आप काम तो शुरू करो, ऐसे ही पहले से ही सोचोगे तो फिर कैसे चलेगा, ठीक है। कोई एक आगे बढ़ता है उसके पीछे में दस लोग और आते हैं, लेकिन अगर आप ही आगे नहीं बढ़ोगे तो फिर कोई आपको धक्का दे के आगे नहीं बढ़ाएगा, ठीक है। उम्मीद करूंगा आज का वीडियो आपको पसंद आए। पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट कीजिए। ऐसी वीडियो देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करो। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत दोस्तों।